मेहंदी की हेल्प से आप अपने बालों को बरगंडी कलर जो कि अभी आप मेरे बालों में देख रहे हैं, कैसे दे सकते हैं, चलिए आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। बालों को नेचुरली कलर करने का सबसे आसान तरीका है हिना। हिना आपके बालों को condition करने का काम करती है। साथ ही अगर आप हिना में कुछ एक चीज़ें ऐड कर देते हो तो आप अपने बालों में मनचाहा कलर भी पा सकते हो। करना क्या है, चलिए देखते हैं। यहाँ पे मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप अपने बालों में बरगंडी कलर कैसे ला सकते हो, वो भी एक ही एप्लीकेशन में। करना क्या है, मैंने यहाँ पे लिया है एक गिलास पानी और इसमें मैंने ऐड की दो चम्मच चाय पत्ती। चाय पत्ती अगेन आपके बालों को condition करती है और कलर भी देती है। जैसा कि आप सभी जानते ही हैं कि जब आप चाय पत्ती को बॉईल करते हो तो उसका कलर जो है ब्राउन कलर में कन्वर्ट हो जाता है। तो अगेन हमें यहाँ पे चाय पत्ती को बॉईल करना है। जैसे आप चाय बनाते हो और चाय पत्ती को बॉईल करते हो, बस उसी तरह से, बहुत ज़्यादा नहीं, बस एक दो बॉईल आने दीजिए और इसे छलनी की हेल्प से छान करके पानी आपने अलग कर दिया। मैंने अब इसे साइड में रख दिया है। अभी मैंने लिया है ये आयरन पॉट, लोहे की कढ़ाई आपको लेनी है और लोहे की कढ़ाई में अगर आप मेहंदी को प्रिपेयर करते हो तो आपको बहुत ही बढ़िया बरगंडी कलर मिलता है। तो देखिए इसमें मैंने कुछ खास चीज़ें ऐड करनी है। सबसे पहले मैंने यहाँ पे दो चम्मच आंवला पाउडर ऐड किया है। अगर आपके पास अपने घर का शुद्ध आंवला पाउडर है तो बहुत ही बढ़िया रहेगा और अगर नहीं है तो आप मार्केट वाला अगर यूज़ कर रहे हो तो तीन से चार चम्मच लीजिएगा। अभी ये है कलौंजी, ब्लैक सीड्स के नाम से हम इसे जानते हैं और ये देखिए इस तरह से काले काले दाने होते हैं black seeds. Again black seeds भी हमारे बालों को काला करने का काम करते हैं, साथ ही साथ आपके बालों को condition भी करते हैं और आपकी हेयर ग्रोथ को भी बढ़ाते हैं। बहुत सारी ऐसी प्रॉपर्टीज़ इसमें पाई जाती है जो कि आपकी हेयर ग्रोथ के लिए बहुत बेनिफिशियल होती है। तो एक चम्मच मैंने यहाँ पे कलौंजी का ले लिया है और अब मैं ले रही हूँ यहाँ पे मेथी दाना, फेनिग्रीक सीड्स। और मेथी दाना हमारे बालों को सॉफ्ट बनाता है, मुलायम बनाता है, चमकीला बनाता है, सिल्की शाइनी मतलब आपके बाल हो जाएंगे अगर आप रेगुलरली मेथी का इस्तेमाल करेंगे तो। तो तीन चीज़ें मैंने यहाँ पे ऐड कर दी इस आयरन पॉट में और जब ये तीनों चीज़ें आयरन की इस कढ़ाई में बॉईल होंगी, पकेंगी, तो इसमें आयरन के गुण भी मिल जाएंगे और जो कि आपके बालों को एक बढ़िया ब्लैक शाइन देगा। जैसे कि आप जानते हो कि मेहंदी का कलर ब्राउन होता है और अगर आप इसमें ब्लैक ये जो अभी हम करने वाले हैं मतलब आयरन पॉट में ये सब चीज़ें ऐड की जो हमें हमारे बालों को काला कलर देंगी, तो ये जब दोनों चीज़ें मेहंदी के साथ ये सब मिलेगा तो ये आपको बहुत ही बढ़िया बरगंडी कलर देता है। मतलब मार्केट का जो आप मिलता है ना डाई करने के लिए बरगंडी कलर, उससे भी बहुत ही बढ़िया आपको ये कलर देने वाला है और नेचुरली है, इससे आपके बालों को कोई भी नुकसान नहीं पहुंचेगा बल्कि फ़ायदे होंगे, बहुत ज़्यादा फ़ायदे होंगे, आपके हेयर ग्रोथ बढ़ेगी, आपके बाल सिल्की शाइनी बनेंगे। तो देखिए इसे हमने बॉईल करना है जब तक कि ये अच्छी तरह से पक ना जाए सारी चीज़ें। आप ये सारी चीज़ों के पाउडर फॉर्म में भी ले सकते हो। अगर आप पाउडर फॉर्म में लेते हो तो आपको इसे छानने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। लेकिन बहुत बार आप लोग कमेंट सेक्शन में लिखते हो कि मेथी को आपने यूज़ किया और आपके बालों में बहुत बुरी तरह से फंस गई, तो अब क्या करें। तो ये एक बेस्ट तरीका है, आप इसको अच्छे से बॉईल कर लीजिए तीनों चीज़ों को और फिर इसे छान लीजिए। फिर जो पानी रह जाएगा उसे अगेन इसी लोहे की कढ़ाई में ऐड कर लीजिए और जो हमने चाय पत्ती का पानी लिया था वो भी आप इसी में ऐड कर लीजिए। और जितनी कर आपके बालों की लेंथ है अब उतनी कर आपको इसमें मेहंदी ऐड कर लेनी है। मेहंदी आपको अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग लेनी है और बस आपको इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। बढ़िया रहेगा अगर आप इसे ओवरनाइट रखते हो तो। ओवरनाइट रखने से इसका जो कलर है ना और भी ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है। तो मैं तो यही कहूँगी कि ओवरनाइट आप इसे रख लीजिए, फिर सुबह मॉर्निंग में धूप में रखिए आप इसको लगभग एक आध घंटे के लिए, ताकि थोड़ा हल्का गुनगुना हो जाए। सर्दियाँ हैं, डायरेक्ट आप इस तरह से लगा दोगे तो सर्दी जुकाम होने का ख़तरा रहता है, इसलिए। और अगर आप फ्रेश जब बना रहे हो तो गर्मा गर्म पानी में मेहंदी को घोल घोला आपने जब, तो तभी आप इसको गुनगुना लगा लीजिए। तो अच्छी तरह से अप्लाई कर लीजिए। जब आप अप्लाई कर रहे हो तो कोई टावल रख लीजिए ताकि आपके कपड़े गंदे ना हो, और अच्छे से अपने बालों को सिक्योर कर लीजिए। फिर आप शावर कैप से बालों को ढक लीजिए। मैं तो यहाँ पे भाई <laughs> ये बैग जैसा इस्तेमाल कर रही हूँ ताकि फिर इसमें मेहंदी भी लगे तो इसको साइड कर दूँगी। तो इस तरीके से फिर लगभग तीन से चार घंटे तक अपने बालों में इसे ज़रूर रखिए और फिर बालों को वॉश कर लीजिए प्लेन पानी से।
शैम्पू आपको अभी यूज़ नहीं करना है। नेक्स्ट डे आप बालों में अच्छे से ऑयलिंग करने के बाद ही शैम्पू कीजिएगा तो आपका कलर जो है लॉन्ग लास्टिंग रहता है। तो कुछ इस तरह के रिजल्ट्स आपको मिलते हैं अगर आप आयरन पॉट में मेहंदी को घोल करके इस्तेमाल करते हैं। तो I hope video आपको अच्छा लगा होगा और अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब का बटन जरूर दबाइएगा। इसी तरह के और भी।